ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको खुद भगवान शिव जी ने बताए हुए एक महाशक्तिशाली हनुमान जी के मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ, जिसको बोलने से साधक हर प्रकार की बुरी, खतरनाक और अघोरी शक्तियों से अपनी, अपने परिवार और अपने घर की रक्षा कर सकता है। इस मंत्र का घर में निरंतर जाप करने से पूरा घर बुरी शक्तियों से सुरक्षित रहता है और अगर घर में किसी भी प्रकार की बुरी शक्ति मौजूद हो तो वह इस मंत्र के प्रभाव से भाग जाती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। इस मंत्र के बारे में खुद भगवान शिवजी ने श्री कृष्ण भगवान को बताया था और इस हनुमान मंत्र को बोलने से शत्रु या गुप्त शत्रु, काला जादू टोना, बुरी नज़र, भूत प्रेत, अघोरी यंत्र-मंत्र तंत्र, दिव्य-अस्त्र और अन्य किसी भी प्रकार की बुरी शक्ति साधक का कुछ भी बुरा नहीं कर पाएगी। यह एक अत्यंत लोकप्रिय और आजमाया हुआ हनुमान जी का मंत्र है, जिसका लाभ अनगिनत लोगों ने उठाया है। इस मंत्र के बारे में इसके पहले हमने हमारे चैनल पर जानकारी दी है, लेकिन आज मैं आपको इसके बारे में फिर से बताने जा रही हूँ, क्योंकि आजकल के अत्यंत खतरनाक महामारी के दौर में यह मंत्र बहुत ही लाभदायक साबित होगा, इसमें कोई भी शंका नहीं है। इस मंत्र के बारे में पुराणों में बताया गया है कि इस मंत्र की जानकारी शिवजी ने श्री कृष्ण भगवान को दी थी और महाभारत के महाभयंकर युद्ध प्रारंभ होने के पूर्व श्री कृष्ण भगवान ने इस मंत्र की जानकारी अर्जुन को दी थी और महाभारत युद्ध के दौरान हनुमान जी अर्जुन के रथ पर विराजमान थे दुर्योधन के मृत्यु के पश्चात श्री कृष्ण भगवान पहले अर्जुन के रथ से उतरे थे और इसके बाद रथ पर बैठे हुए हनुमान जी रथ से उड़ गए थे। फिर तुरंत अर्जुन का रथ जलकर भस्म हो गया। इससे अंदाजा होगा कि कितने महाभयंकर दिव्य अस्त्रों का प्रयोग अर्जुन के रथ पर किया गया था और सिर्फ श्री कृष्ण भगवान और हनुमान जी के वजह से रथ और अर्जुन को किसी भी प्रकार की हानि नहीं हुई। अब मैं आपको इस मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। इस मंत्र को साधक रोज कम से कम सात, ग्यारह या इक्कीस बार या उससे अधिक बोल सकता है और खतरे के समय इस मंत्र का लगातार जप करते रहना है। यह एक सिद्ध मंत्र है और इस मंत्र को किसी भी प्रकार की पूजा विधि, दिशा, आसन, माला इत्यादि की आवश्यकता नहीं है, यानी कि बंधन नहीं है। सिर्फ मंत्र जाप करने से पहले हनुमान जी का एक बार स्मरण करके फिर इस मंत्र का जाप करना है। अब मैं आपको हनुमान जी का मंत्र बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है।
ॐ हं हनुमते रुद्रात्मकाय हूँ फट।
मंत्र फिर से सुनिए।
ॐ हं हनुमते रुद्रात्मकाय हूँ फट।
अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।